सियासत में पर्दे के सामने आपको जो कुछ भी दिखता है वो पर्दे के पीछे हो रहे घटनाक्रमों से सिर्फ 10% होता है। असल में जो कुछ हो रहा है वो 90% तो पर्दे के पीछे होता है। राजस्थान संवाद यही कोशिश करता है कि पर्दे के पीछे और परत के अंदर की परत में जो छुपा है वो आपके लिए निकाल कर लाए, क्योंकि आप जनता हैं, जनतंत्र के मालिक हैं और आपको सब कुछ जानने का पूरा अधिकार है। नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं राजस्थान संवाद और मेरा नाम है वरुण भंसाली। राजस्थान में फिर से एक बार सियासी बवाल अपनी चरम सीमा पर है और अब उसकी चरम सीमा इस हद को पार कर गई है कि अब उसका ज्वालामुखी दिल्ली में फूट रहा है। और इस सब के बीच ये जानना आपको बहुत जरूरी है कि किस तरह amit shah ने इस पूरे खेल को प्लान किया है और amit shah का इस पूरे खेल में क्या रोल है। आप देख ही रहे होंगे भाजपा के परिप्रेक्ष्य में क्या कुछ चल रहा है राजस्थान में, लेकिन जैसा मैंने बताया कि वो इस खेल का केवल 10% है जो सामने से दिख रहा है, 90% दरअसल पीछे हो रहा है। एक तरफ जहां गजेंद्र सिंह शेखावत को लगाकर, केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत को लगाकर फोन टेप कांड बड़े से बड़ा मोड़ लेता जा रहा है और वो इसी प्लानिंग के तहत हो रहा है कि किसी तरह से राजस्थान सरकार को लगातार दबाया जाए। आपको पता ही होगा कि कुछ दिनों से राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत का स्टाफ लगातार दिल्ली जाकर वो एफआईआर रद्द कराने की मांग कर रहा है जो गजेंद्र सिंह शेखावत ने फोन टेपिंग मामले में करवाई थी। और इस एफआईआर को रद्द कराने की मांग इसलिए ही की जा रही है क्योंकि कहीं ना कहीं वो राजस्थान सरकार की गले की हड्डी बन चुकी है और उससे राजस्थान सरकार को लगातार प्रेशर आ रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं केंद्र लगातार ये आरोप लगाता जा रहा है कि वो जो फोन टेप थी वो सरकार ने अपनी पावर का मिसयूज करके कराई गई थी और इस तरह से राजस्थान सरकार को प्रेशर में लाने की एक तरफ से पूरी कोशिश की जा रही है और दूसरी तरफ से मीडिया को मैनेज करते हुए, सोशल मीडिया को मैनेज करते हुए sachin pilot की छवि को बार बार कांग्रेस में धूमिल करने की कोशिश की जा रही है और ये मैसेज पहुंचाने की उनको कोशिश की जा रही है कि अगर तुम बीजेपी के पास सीधा सीधा नहीं आओगे तो हमारे पास तुम्हें लाने के दूसरे तरीके हैं। और इसीलिए रीटा बहुगुणा वाला कार्ड खेला गया और मीडिया में, सोशल मीडिया में ऐसा प्रचारित करवाया गया कि रीटा बहुगुणा जोशी ने sachin pilot को ऑफर दिया है बीजेपी में आने के लिए। अब ये सच है या झूठ, लेकिन ये फैलाया सोशल मीडिया में गया है और सब जानते हैं कि सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया और जो ट्रेडिशनल मीडिया है उसे मैनेज करने का काम सबसे बखूबी कौन कर सकता है। यही नहीं, कहीं ना कहीं यह भी बातचीत चल रही है कि jatin prasad और jyotiraditya scindia भी sachin pilot से पूरी तरह से संपर्क में हैं और उन्हें bjp में लाने की कोशिशें कर रहे हैं। इस तरीके से sachin pilot की इमेज पर एक तरफ से वार हो रहा है और दूसरी तरफ से प्रेशराइज किया जा रहा है राजस्थान सरकार को फोन टेप कांड के द्वारा। और इस तरह से केंद्र एक पूरा गेम रच रहा है कि sachin pilot जैसे तैसे कर कर फिर से bjp में आए और फिर से bjp की तरफ से आने की पूरी बात चल जाए। पिछली बार जब हुआ था तब शायद एमएलए पूरे नहीं पड़े थे, लेकिन इस बार bjp ने ट्रम्प कार्ड इस तरीके से खेला है कि वो एक तरफ से प्रेशर करवा रही है राजस्थान सरकार को और दूसरी तरफ से वो sachin pilot की इमेज को बार बार इस तरह से धूमिल करने की कोशिश कर रही है कि उन्हें कोई ना कोई bjp में आने का ऑफर दे रहा है और इस तरीके से एक मैसेज पहुंचाकर एक माहौल बनाने की पूरी तरह से कोशिश की जा रही है। और अब देखना यह होगा कि इस पर से जब sachin pilot, गोविंद सिंह डोटासरा सब दिल्ली में हैं, तो क्या कांग्रेस की आलाकमान उनकी बात मानती है, जिसके चांसेस फिलहाल भी पूरे नजर नहीं आते। और अगर ये चांसेस पूरे नहीं हुए तो sachin pilot तनाव में आकर, sachin pilot हार जाकर और sachin pilot कहीं ना कहीं पूरी तरह से फ्रस्ट्रेट होकर कि उनकी बात नहीं सुनी जा रही, वो bjp में आ जाए, इसकी पूरी तरह से कोशिश की जा रही है amit shah और bjp की तरफ से। केंद्र bjp पूरा यहां पर खेल रच रही है। इस खेल को हमें समझने की ज़रूरत है और इस खेल को जब हम समझेंगे तो हमें समझ में आएगा कि अब राजस्थान में कैसे सरकार बनाई जाए, इसकी पूरी प्लानिंग चल रही है केंद्र bjp के अंदर, दिल्ली के अंदर, और इस प्लानिंग को समझना वाकई बहुत ज़रूरी है। आप देख रहे हैं राजस्थान Samvad. हर वक्त आपके लिए अच्छा विश्लेषण लाना ही हमारी जिम्मेदारी रहती है, इसलिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लीजिए और जो बेल आइकन का बटन है उसे भी दबा लीजिए, ताकि जब कभी कोई भी विश्लेषण आए सबसे पहले आप उस तक पहुंच पाएं। धन्यवाद।
सोचा है? नहीं तो आपको सोचना चाहिए। चाहे आप फ्रीलांसर हो या आपका स्मॉल बिजनेस हो या फिर हो मल्टीनेशनल कंपनी, आपको अपने बिजनेस बढ़ाने के लिए दो चीजों की आवश्यकता है। Number 1, attractive video. सोचिए, ऑनलाइन कस्टमर आपकी वेबसाइट पे आता है और उसे आप अपने प्रोडक्ट्स के बारे में एक अच्छे से वीडियो के साथ बताते हैं, जिससे आपका प्रोडक्ट अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से कस्टमर को अट्रैक्ट कर सकता है। इससे आप अपनी साइट पे ट्रैफिक को इंक्रीज कर सकते हैं, जो आपकी सर्च इंजन से आपकी SEO rank को इम्प्रूव करता है।
Number 2, attractive spokesperson. आपके प्रोडक्ट को समझाने के लिए स्पोक्स पर्सन आपकी मदद करेगा। मिशी मीडिया सॉल्यूशंस देता है आपको एक अच्छा वीडियो एडवर्टाइजमेंट। मिशी मीडिया सॉल्यूशंस आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के जरिए अपने प्रोडक्ट्स को आगे बढ़ाने में मदद करेगा, वो भी बिल्कुल किफ़ायती दामों में। तो फिर देर किस बात की, आज ही कांटेक्ट करें स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर।